फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप लोग का वेलकम है हमारे इस यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सीएससी में एक बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है दोस्तों कि election commission का जो काम है वो सीएससी को डायरेक्टली दे दिया गया है, जिसके अंतर्गत दोस्तों अब ना ही आप लोग को यूज़र आईडी एंड पासवर्ड लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों वो क्या किस प्रकार से आप लोग काम करोगे, क्या वो है एक नई अपडेट, चलिए दोस्तों इसके बारे में हम पूरी जानकारी देते हैं। दोस्तों मैं बता दूं, मैंने सीएससी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस को अपलोड किए हैं, जिसमें कि दोस्तों आप सीएससी की जो गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है आप उनमें काम कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं, ई श्रम कार्ड एक बहुत बड़ी प्रोजेक्ट थी सीएससी की, उसमें किस प्रकार से काम करना है वो भी मैंने बता रखा है। साथ ही साथ दोस्तों सीएससी में जितने भी सारे गवर्नमेंट या प्राइवेट एजेंसीज या जितनी भी सर्विसेज हैं उस सभी के बारे में मैंने डिटेल्स में वीडियो बनाता हूँ। उन सभी के बारे में मेरे चैनल पर आप लोग को पूरा डिटेल्स में वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं कि आप लोग को जो election commission का काम दिया जा रहा है सीएससी को, ये किस प्रकार से दिया जा रहा है एंड वो क्या बड़ी अपडेट है। तो सबसे पहला नंबर दोस्तों हम लोग सीएससी की ट्विटर हैंडल पे आ जाते हैं एंड यहाँ पे दोस्तों एक आवर के अंदर यहाँ पे ट्वीट करके बताया गया है CSC has signed an agreement with the election department of the providing election services through CSC। तो दोस्तों सीएससी के थ्रू अब election commission की जितने भी सारे सर्विसेज होती है, यानी कि दोस्तों voter ID card print out से लेके voter आईडी कार्ड डाउनलोड से लेके या वोटर आईडी कार्ड आप लोग आवेदन से लेके डुप्लीकेट वोटर आईडी कार्ड को वेरीफाई करने से रिलेटेड, या दोस्तों वोटर आईडी कार्ड में आप लोग को किसी नया नाम ऐड करना है, या दोस्तों किसी का वोटर आईडी कार्ड आप लोग को मंगवाना है तो दोस्तों करेक्शन करवाना है, ये सारी सर्विसेज election commission के तौर से दी जाती है सीएससी को। तो दोस्तों ये हालांकि ये काम जो है ऑलरेडी सीएससी में है, लेकिन दोस्तों इसके लिए यूज़र आईडी एंड पासवर्ड लेना पड़ता है, जिसके लिए दोस्तों आप लोग को पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। इसके बाद दोस्तों आप लोग के पास प्रिंटिंग सर्विस को वेरीफाई करना पड़ता है, तभी जाके ये सर्विस एक्टिव होती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक आवर के अंदर ट्वीट करके बताया जा रहा है कि ये साइन एमओ साइन कर दिया गया है एंड सीएससी के थ्रू जो ये काम होगा ये डायरेक्टली होगा। डायरेक्टली अब किसी का भी प्रिंट आउट कर सकते हो, किसी का भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जिसमें कि दोस्तों सीएससी वीएलई को काफ़ी अच्छा खासा कमीशन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं ये ऑल ओवर इंडिया के लिए नहीं है दोस्तों, सीएससी वीएलई हरियाणा स्टेट के हैं, उन लोगों के लिए ये एमओ साइन किया गया है एंड बहुत ही जल्द आप लोग election commission में काम कर सकते हो। जितने भी सीएससी वीएलई हो हरियाणा के, वो डायरेक्टली काम कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं कि काम किस प्रकार से आप लोग को करना है। तो सबसे पहले आप लोग को अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में login कर लेना है। यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आप लोग को बेसिकली इस पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे इलेक्शन सर्च मारना है। तो जैसे मैंने इलेक्शन सर्च मारा, यहाँ बहुत सारे सर्विसेज ऐड हो गए हैं। हालांकि दोस्तों ऑल ओवर इंडिया के लिए आप लोग को ईपिक का रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, जिसके रिलेटेड मैंने पूरा वीडियो बना रखा है। लेकिन दोस्तों जो लोग हरियाणा के लिए हैं उन लोगों के लिए अभी तक लिंकिंग को ऐड नहीं किया गया, मे बी एक दो दिन के अंदर लिंकिंग को ऐड कर दिया जाए। तो दोस्तों जैसा कि मैं बता दूं, यहाँ पे मैं बता दूं छत्तीसगढ़ के लिए भी ये सर्विस लाइव किया गया है। बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जैसे गुजरात में भी सीएससी के लिए डायरेक्टली काम कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे छत्तीसगढ़ का यहाँ ऑप्शन किया, छत्तीसगढ़ election commission प्रिंट देख सकते हो डायरेक्टली, इसमें किसी भी प्रकार का यूजर आईडी एंड पासवर्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ से आप लोग अपना डिस्ट्रिक्ट का चयन करना है, असेंबली का चयन करना है और अपना पार्ट नंबर का चयन करना है एंड सिलेक्ट नंबर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों जो भी सर्विसेज हैं आप किसी का भी नाम आवेदन कर सकते हो। साथ ही साथ इलेक्शन कार्ड अभी प्रिंटिंग की जो इपिक प्रिंटिंग की सर्विस है उसको अभी हालांकि बंद किया गया है। साथ ही साथ दोस्तों आप आधार फीडिंग कर सकते हो या किसी का भी नाम हटाना है वो भी कर सकते हो, यहाँ से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं हरियाणा के लिए मैं भी एक घंटा के अंदर ये अपडेट आया हुआ है, तो इतनी आसानी से तो लिंकेड ऐड नहीं होगा, मे भी एक दो दिन का टाइम लगेगा। तो दोस्तों हरियाणा के जितने भी सी सी वाले हैं वो election commission में डायरेक्टली ही काम कर सकते हैं। अगर आप लोग हरियाणा के नहीं हो फिर भी election commission में काम करना चाहते हो तो मैंने ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बनाया है कि आप सीएससी के थ्रू election commission का वर्क किस प्रकार से ले सकते हो, किस प्रकार से आप लोग को आईडी अप्रूवल करना है, इसकी भी जानकारी मैंने डिटेल्स में बता रखी है। तो दोस्तों उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों इस छोटी सी वीडियो में यही अपडेट थी। मिलते हैं दोस्तों और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।